स्टॉक में आपका स्वागत है। इस वीडियो में बात करें टाटा प्ले के बारे में। हो सकता है इसका आईपीओ आ सकता है। टाटा ग्रुप का कोई आईपीओ बहुत सालों बाद आने वाला है, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रह सकता है अगर टाटा प्ले का आईपीओ आता है। इस वीडियो में देखने वाले हैं कि क्या आईपीओ का साइज रहने वाला है, क्या ओनरशिप है इसकी, क्यों ये आईपीओ लेके आ रहे हैं, इसका मार्केट शेयर, रेवेन्यू, इसका प्रॉफिट सब देखने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बिल्कुल बने रहिएगा। बात करें आईपीओ के साइज का, कितना बड़ा आईपीओ हो सकता है, तो ये 300 से 400 मिलियन डॉलर्स का हो सकता है। अगर बात करें इसकी रुपीज़ में तो हो सकता है 2500 से लेकर 3000 करोड़ तक का आईपीओ रहेगा, जो छोटा बिल्कुल भी नहीं होता, काफ़ी अच्छे साइज का ये आईपीओ हो सकता है। यहाँ पे ओनरशिप की बात करें तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें निकल के आती है यहाँ पे। जैसे यहाँ पे आप देखते हो तो टाटा इसका यहाँ पे 2004 में शुरू हुआ था, वो एज अ जॉइंट वेंचर किस किस के बीच में, टाटा सन्स हो गई and network digital distribution services का। तो टाटा सन्स के पास 80% था और 20% हो गया नेटवर्क डिजिटल डिस्ट्रीब्यूशन सर्विसेज के पास, जो हालांकि बाद में आगे चल के डिज्नी ने इसको खरीद लिया। यहाँ पे डिज्नी और 9.8% स्टेक यहाँ पे ओन करता है, किसके थ्रू, टीएस इन्वेस्टमेंट के थ्रू, जिसका टीएस इन्वेस्टमेंट में 49% इसके पास है, फॉक्स के पास है और बाकी टाटा के पास है। 2008 में बात करें तो बैटरी इन्वेस्टमेंट ने भी 10% स्टेक लिया था टाटा स्काई में यहाँ पे। और अगर बात करें एफ वाई थर्टीन में Tata opportunity fund and Tata capital ने इसमें कुछ यहाँ पे स्टेक खरीदा था। टोटल टाटा सन्स के पास स्टेक हो जाता है 41.49% का, अब बाकी हो गए अलग अलग कंपनीज के पास इसका स्टेक है। तो बात करें इसके मार्केट शेयर एंड रेवेन्यू की, तो यहाँ पे देख सकते हो मार्केट शेयर इसका 33.23 का मार्केट लीडर है इसमें। तो उसके बाद नंबर निकल के आता है 26.24 जो एयरटेल का है, और डिश टीवी का 22 है एंड सन डायरेक्ट का 18% है यहाँ पे। तो देख सकते हो मार्केट लीडर है अपने सेगमेंट में, मार्केट लीडर का आईपीओ आता है वो भी टाटा का, तो समझ सकते हो कितना ज़्यादा इसमें आपको इंटरेस्ट देखने को ज़्यादा मिलेगा लोगों का। बात करें रेवेन्यू की, तो यहाँ पे देख सकते हो रेवेन्यू एफ वाई ट्वेंटी वन में 4682 करोड़ था, जो बढ़ के हो चुका है 4741 करोड़। और प्रॉफिट्स की बात करें तो 68.8 था, जो यहाँ पे एकदम फ्लैट ही रहा है, 68.6 के आसपास यहाँ पर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ये स्मॉल मार्जिन पे काम करता है, बट ऐसे ही इंडस्ट्री ऐसी है यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं मिलते। और डिश टीवी तो आपने देखा ही होगा लिस्टेड है और कैसे लॉसेस में चल रही है यहाँ पे, तो उसके हिसाब से तो अगर ये प्रॉफिट में है तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। और आगे चल के हो सकता है अपने मार्केट लीडरशिप की वजह से यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे ज़्यादा पैसे और प्रॉफिट बना के दिखाएगी। अगर बात करें ये ऑफर फॉर सेल होने वाला है या फिर यहाँ पे नई इक्विटी रेज करेंगे, तो यहाँ पे हो सकता है अपने थोड़े थोड़े जो स्टेक से यहाँ पे सेल कर सकते हैं, क्योंकि टाटा और टेमासेक के पास काफ़ी समय से इसका स्टेक है, तो अपना हो सकता है थोड़ा सा ओ एफ एस भी हो सकता है एंड ये नई इक्विटी भी यहाँ पे जारी कर सकते हैं, क्योंकि कि अपनी लीडरशिप जो पोजीशन है उसको लीवरेज करके ओ टी टी एंड ब्रॉडबैंड वाली सर्विस से वहाँ पे भी एंटर करने का, वहाँ से भी नए तरीके से रेवेन्यू एंड प्रॉफिट यहाँ से जनरेट करने का, तो बिल्कुल ये उसका ओ एफ एस प्लस ये नई इक्विटी इशू करने का दोनों का हो सकता है यहाँ पे जो आईपीओ मिलकर निकल के आए। अगर बात करें कि आईपीओ अभी कहाँ तक किस स्टेज तक पहुंचा है, तो यहाँ पे अभी ये डीआरएचपी पे ही वर्क कर रहे हैं और काफ़ी तेज़ी से कर रहे हैं, और हो सकता है बहुत जल्दी सभी के पास ये रिक्वेस्ट भेज दें यहाँ पे। तो आपको ट्रैक करते रहना कब इसका आईपीओ आने वाला है। हालांकि हम अपडेट करते रहेंगे क्या इसमें नया अपडेट आता है, तो आप हमारा जो स्टॉक बेस का न्यूज़ ऐप है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हम सारे के सारे अपडेट वहाँ पे डाल देते हैं, सिर्फ और सिर्फ स्टॉक मार्केट के रिलेटेड ही न्यूज़ होती है। तो बिल्कुल जाके अभी के अभी इसको डाउनलोड कर ले और इसका फ़ायदा उठाइए। आप यहाँ पे आपको ट्राई करने में काफ़ी ईजी रहेगा ये। तो चलिए ठीक है, आपको वीडियो चले वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।